आज हम जा रहे हैं अपने गाउं लतवली लदुबाड़ी जो हमारे घर से 17 किलुमेटर की दूरी पे है मेरा गाउं चार खंड के खूटी जिला के तुरुपा पर खंड में है यह हमारे गाउं के घर के आंगन में लगाए चिमली का बड़ा सा पेड़ और यह है मेरा गाउं का घर यह है मेरे पिता जी के बच्पन के दोस्त जोहर अब है अब है जाड़ी जाड़ी से मेरा बाल कैसे हो गाउं की अच्छी बात यह है कि यहाँ सांती और हर्याली बहुत है बगर यहाँ जो बेसिक सुविधाएं होती है वो नहीं है जैसे हॉस्पिटल, स्कूल इसलिए हम अपने गाउं के घर से दूर 17 किलो मिटर तोरपा में रहते हैं अब हम जा रहे हैं अपने खेतों की ओर और वहीं हमारे चाचा जो हमारे गाउं के घर में रहते हैं वो खेतों में काम कर रहे हैं खेतों में धान लहलाहा रहे हैं तो अचै कर रहे हैं अपमाता मेरे गाउं में लोग चुवा का पानी पीते हैं चपकल का पानी उन्हें खास पसंद नहीं आता और बाकी सीजों के लिए वो प्राकृतिक डोभा का इस्तिमाल करते है यह हमारे गाउं का एक डोभा है यहीं लोग कपड़े धोते हैं नहाते हैं ऐसे तो हम नए आउसरों और सुविधाओं के लिए सहर में बस जाते हैं मगर हमें कभी भी अपनी जड़े नहीं भूलने चाहिए और जो अपनी आदिवासी पहचान है उसे बनाए रखना चाहिए